हेलो फैमिली, वापस आ चुके हैं हम लोग The King Reborn के एक और नए एपिसोड के साथ। तो अगर आप लोग को वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को like कर देना, हमारे चैनल पे पहली बार आया हो तो चैनल को subscribe कर देना और ये comment करके मुझे बताना कि आप लोग को ये सीरीज, ये वीडियो कैसा लग रहा है। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में जो जिन होता है वो बताता है कि मैंने सोचा था कि जो स्टॉर्म कास्टल में मेरे दिन होने वाले, दस साल जो बीतने वाले वो काफ़ी ज़्यादा बोरिंग होने वाले हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील हुआ। मेरे फादर ने मुझे रिकॉग्नाइज़ किया, मुझसे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन की, मुझे काफ़ी अच्छी बातें बताई, मुझे अपनी बहन यानी कि मैरी से एक फिनिक्स हार्ट मिला जिसकी वजह से मैं काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन सकता था। मेरे जो लूना है, लूना जो सबसे बड़ी सिस्टर, उससे भी साथ भी काफ़ी अच्छा कनेक्शन एस्टेब्लिश हुआ। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे एक गार्जियन ड्रैगन मिल गया जो कि मुराकान है, और वो बताता है कि मैं ये सब चीज़ें जो भी मेरे साथ इस लाइफ में वो कभी भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकता था कि मेरे पिछली लाइफ में भी ऐसा होगा। और इसलिए ऐसा होते होते मतलब इन सब बातों को बीतते बीतते अचानक से मतलब कि होते होते टाइम बीतते बीतते मैं दस साल का हो गया। वहाँ पे दिखाते जिन जो होता है वो अपने गार्जियन यानी कि खान के साथ प्रैक्टिस कर रहा था। वो बताता है कि मैंने जो स्टॉर्म कास्टल को उसे छोड़ने की तैयारी स्टार्ट कर दी क्योंकि मैं दस साल का होने वाला था और मुझे वापस से अपने घर जाना था, यानी कि अपने फादर से मिलने के लिए जाना था। वहाँ पे दिखाते वो काफ़ी ज़रूर से उसके मतलब कि खान के ऊपर अटैक करता है और अपनी एनर्जी को भी रिलीज करना स्टार्ट कर देता है, सीखना स्टार्ट कर देता है। और उन दोनों के बीच काफ़ी अच्छी फाइट होती है और ये देख के जो खान होता है वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। बोलता है कि मैंने जैसा एक्सपेक्ट किया था वैसा यहाँ पे हो रहा है, ये एक असल का किंग होने के लायक है, इसलिए मुझे लगता है कि जो हमारे किंग है वो इसके अंदर इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड है इंटरेस्टेड है कि हो सकता है कि मैं इसको इतने ज़्यादा ट्रेन कर दूँ कि ये आगे वाले चाहे समय में एक किंग बन जाए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे जो इसको चेक कर रहा है वो मैं इसको चेक एग्जामिन नहीं कर रहा हूँ, ये आके ये आके जो मुझे देख रही है ये मुझे एग्जामिन करे कि मैं कितना अच्छा फाइट कर रहा हूँ। साथ ही उन दोनों की फाइट खत्म हो जाती है। फिर खान जो होता है वो जिन से बोलता है कि हमारे ट्रेनिंग आज के लिए यहीं पे ख़त्म होती है। कि जिन बोलता है अच्छा ठीक है मैं आपकी बात को समझ गया। लेकिन फिर खान बोलता है यंग मास्टर, जिन बोलता है क्या बात है, कोई ख़ास बात है क्या, कोई प्रॉब्लम है, मेरी ट्रेनिंग अच्छी से नहीं हो रही है या फिर मेरे अंदर कोई प्रॉब्लम है, आप मुझे बता सकते हो। खान उसके सामने झुकते बोलता है कि नहीं ये तो काफ़ी अच्छी बात है कि आप काफ़ी अच्छे से ट्रेनिंग कर रहे हो, काफ़ी अच्छे प्रैक्टिस कर रहे हो, और लेकिन मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा कि मैं आपको इंस्ट्रक्ट कर सकता हूँ, यानी कि मैं आपको सिखाने के लायक हूँ ताकि मैं आपको सिखा पा रहा हूँ। लेकिन फिर भी मैं आपको तो पता है कि आप ये स्टॉर्म कास्टल को छोड़ के जाने वाले हो, इसलिए आपके पास ज़्यादा वक्त नहीं बचा है, इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि उस वक्त तक मैं आपको काफ़ी अच्छे से ट्रेन करूँ और आपको एक फाइटर बना दूँ। जिन बोलता है अच्छा ठीक है, तो मैं तब तक के लिए आपके साथ प्रैक्टिस करूँगा, मुझे काफ़ी अच्छा फील होगा। साथ ही हमें कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है, जिन जो होता है कैंडल के आग के अंदर अपना उंगली डाल के बैठा होता है और फिर वो बोलता है कि फाइनली ये हो गया, मतलब कि जो ऐसा मैंने सोचा था वैसा हो गया। तभी उसके पीछे से गिली आती है, गिली बोलती है कि यंग मास्टर आप क्या कर रहे हो, क्या आपको वहाँ पे वो उसकी गर्मी जो है वो फील नहीं होती, आपको हीट नहीं लग रहा, बर्न नहीं हुआ आपका हाथ? बोलता है नहीं ऐसी कोई बात नहीं, मुझे तो बस ऐसा लग रहा था कि मैं हल्के से थोड़े से गर्म पानी में अपना उंगली डाल के रखा हूँ। लेडी ये सुन के काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाती है, बोलती है कि मुझे ये सुन के काफ़ी अच्छा लगा कि जो लेडी मैरी आपकी बड़ी सिस्टर मैरी ने आपको गिफ्ट दिया था वो इतने अच्छे से यूजफुल हो रहा है, उसका इतना अच्छा स्ट्रेस मतलब कि पावर हमें दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको फायर से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। मैंने तो सुना था कि फिनिक्स हार्ट से ऐसा हो सकता है वैसा हो सकता है, लेकिन फर्स्ट टाइम मैं इसके इफेक्ट्स को अपनी आंखों के सामने देख रहा हूँ। जिन भी बोलता है कि हाँ मैं भी फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है। जिन बोलता है कि मैंने उसके आधे जो भी पावर था उसको एब्जॉर्ब कर लिया, अगर मैं उसके पूरे पावर को एब्जॉर्ब कर लूँ तो मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा मतलब कि काफ़ी पावरफुल हो जाऊँगा। मुझे अगले कुछ साल मतलब एक डेढ़ साल लग सकते हैं उस पावर को फुल्ली एब्जॉर्ब करने में। गिली जो होती है उसकी सारे कपड़े को मतलब कि अरेंज कर रही होती है क्योंकि उसे स्ट्रॉन्ग कास्टल से जाना है। वो बताती है कि यंग मास्टर आप कल यहाँ से यानी कि स्ट्रॉन्ग कास्टल से चले जाओगे। उसके बाद जाएगा। जिन बोलता है हाँ ये सब बात तो मुझे पता है। फिर गिली जो होती है उसके सामने दो बुक को देखते बोलती है कि यंग मास्टर क्या आप ये दोनों बुक को भी अपने साथ ले जाना चाहते हो? बोलता है कि हाँ इन दोनों को मैं अपने रास्ते में जाते वक्त पढ़ने की कोशिश करूँगा, इसलिए आप इसको दोनों को भी पैक कर दीजिए। जिन बोलती है ठीक है मैं आपकी बात को समझ गई, इन सबको मैं अलग से पैक कर दूँगी ताकि आपको ढूँढने में ज़्यादा मुश्किल नहीं हो। और आपने जो बोला था स्ट्रॉबेरी पाई वो भी मैंने वहाँ पे रेडी कर दिया, आप जाके देख सकते हो। बोलता है अच्छा ऐसी बात है, चलो ठीक है मैं थोड़ी देर बाद यहाँ से आता हूँ। गिली बोलती इस वक्त इस वक्त आप कहाँ जाने वाले? बताता है कि नहीं मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हें बता नहीं सकता, मैं पर थोड़ी देर वापस बाद वापस आ जाऊँगा। साथ ही वो वापस से उसी लाइब्रेरी के अंदर चला जाता है और बोलता है मुरकान मैं वापस आ गया। ये देख के मुरकान भी काफ़ी ज़्यादा खुश होता है, बोलता है कि फाइनली तुम वापस आ गए। बताता है हाँ क्या तुम्हें याद है कि हम लोग कल स्टॉर्म कास्टल से वापस अपने घर की तरफ जाने वाले? बताता है हाँ मैं तो याद है, मैं तो इस टाइम का लंबे समय से इंतज़ार कर रहा था। जिन बोलता है अच्छा ये बात तो ठीक है, लेकिन आप मेरे साथ वहाँ पे जाओगे कैसे, आपको तो सब कोई पहचान लेंगे ना। बताता है कि तुम्हें इन सब बातों की चिंता करने की जरूरत नहीं है छोटे से लड़के, तुम्हें ये पता नहीं कि मैं लेजेंडरी ब्लैक ड्रैगन हूँ और मैं, मैं भले कितना भी ज़्यादा कमज़ोर हो गया हूँ लेकिन फिर भी मैं हूँ तो एक लेजेंडरी ड्रैगन ही ना, और मैं तुम्हें काफ़ी आराम से फॉलो कर लूँगा और कभी मुझे पकड़ भी नहीं पाएगा। जिन उसकी बात सुनने के बाद बोलता है अच्छा तो आपका इन सबसे क्या मतलब है कि आप काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो गए हो और आप मुझे ये इतनी इंपॉर्टेंट बात अभी बता रहे हो जब हम लोग कल यहाँ से निकलने वाले उसके थोड़े टाइम पहले। बताता है हाँ क्योंकि तुम्हें तो पता है कि मैं हज़ारों सालों से सोया हुआ था, स्लम्बर में था, इसलिए हो सकता है कि मेरी पावर जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गई होगी और तुम्हें भी पता है इतना देर तक कोई अगर स्लम्बर में रहे तो उसकी पावर कम हो सकती है। जिन बोलता है अच्छा ठीक है, लेकिन आपको अपनी पावर जो वापस से कैसे मिलेगी? बताता है कि ऑफकोर्स जैसे जैसे तुम स्ट्रांग होगे वैसे वैसे मेरी पावर भी मेरे पास वापस आना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि मैं तुम्हारा गार्जियन ड्रैगन हूँ, है ना, ऐसी बात है ना। उसके बाद बताता है कि इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जल्दी जल्दी स्ट्रांग हो जाओ, जिसकी वजह से मैं भी स्ट्रांग हो जाऊँगा और एक बार तुम इस वर्ल्ड के सबसे पावरफुल sword मैजिशियन बन जाओगे, मतलब कि मैजिक स्वॉर्डमैन बन जाओगे, उसके बाद मैं भी तुम्हारे साथ सबसे पावरफुल गार्जियन ड्रैगन बन जाऊँगा। वो बताता है अच्छा ऐसी बात है, लेकिन आपने तो बोला था कि जो कैंडल है उसमें मैजिक स्वॉर्डमैन सबसे पहले जो किंग थे रुंडाल टेमर रुंडाल, वो एक मैजिक स्वॉर्डमैन थे, है ना। जिन बताता है कि मैंने भी सोल्डरेट से यही सुना था कि हमारा जो रुइन कैंडल फैमिली था वो सबसे पहले मैजिक स्वॉर्डमैन मतलब मैजिक भी यूज़ करते थे और sword को भी यूज़ करते थे, और हमारे जो फर्स्ट किंग थे वो हमारे सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मैजिक स्वॉर्डमैन थे। बट मुझे काफ़ी ज़्यादा अफसोस है कि हमारे फैमिली रुइन कैंडल फैमिली में अभी कोई भी इस बात को नहीं जानता कि हम लोग के फैमिली में मैजिक को भी यूज किया ना जाता था। मुरकान जो था बोलता है कि हाँ ऐसी बात हो सकता है क्योंकि रून कैंडल के ऊपर बैन लगा दिया गया था मैजिक को यूज करने की वजह से, इसलिए इन्होंने सिर्फ तलवारबाजी के ऊपर फोकस किया और ये काफ़ी ज़्यादा बुरा था। लेकिन तुम्हें इन सब बातों के बारे में नहीं जानना चाहिए, ये हज़ारों साल पहले की बात है। मुरक्रान बताता है कि लोग अभी भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद करेंगे कि जब मैं उन लोग को बताऊंगा कि मैं इन लोग का रून कैंडल का एक फैमिली का गार्जियन हूँ, लेकिन फिर भी ये जो होने वाला ये काफ़ी ज़्यादा अजीब हो जाएगा अगर मैं अचानक से उन लोग के सामने आ जाऊँगा कहीं से इतने हज़ार साल के बाद। लेकिन फिर भी अगर ये हज़ार साल पहले की बात करें तो मैं जब भी रोड पे निकलता था तो सारे लोग मुझे देखने के लिए तड़पते थे और सब लोग मेरे सामने झुकते थे और ऐसा लगता था कि मैं इस वर्ल्ड का सबसे रिस्पेक्टफुल सबसे बड़ा किंग हूँ। और ये जो रून कैंडल था वो भी मेरे सामने कुछ भी नहीं लग रहा था। अच्छा बोलता जिन, अच्छा बोलता ऐसी बात है, लेकिन फिर भी रून कैंडल ने ऐसा क्यों किया, मतलब कि रून कैंडल के साथ ऐसा क्यों हुआ कि इन लोग को मैजिक यूज़ करने के लिए बैन कर दिया गया। जिन बोलता है क्या ये सच्ची बात है, अगर आप रोड पे निकलोगे तो आपको सब देखना मतलब पसंद करेंगे रून कैंडल फैमिली से भी ज़्यादा। जिन भी उस पीछे पड़े कंटेनर की तरफ इशारा करते बोलता है कि अच्छा अगर किसी को पता चल गया कि यहाँ पे जो कंटेनर ये खाली है इसके अंदर तुम नहीं हो तो हमारा क्या होगा। बोलता था कि तुम्हें इन सब की ज़रूरत नहीं है, मुझे मेरे अंदर अभी भी ड्रैगन मैजिक बचा और मैं अपने एक डुप्लीकेट बना के उसके अंदर डाल सकता हूँ। वो बोलता है अच्छा ऐसी बात है, अगर किसी को पता चल गया कि वो डुप्लीकेट है तो वो बताता है क्या तुम्हें ये बात भूल गए, क्या मुझे बार बार यह दिलाना पड़ेगा कि मैं एक शैडो ड्रैगन हूँ और तुम्हें तो ये बात पता है कि मैं किसी भी चीज़ को काफ़ी आराम से नकल डुप्लीकेट बना सकता हूँ और कोई भी उसे नहीं पकड़ सकता है। साथ ही वो अपना हाथ जो होता है जिनकी तरफ आगे बढ़ाना स्टार्ट कर देता है। फिर बताता है चलो ठीक है, क्योंकि मैंने तुमसे ये पहले ही बताया था कि मेरे पास अभी भी मेरा सारा का सारा स्ट्रेंथ नहीं है और इसलिए मुझे बस तुम्हारे बड़े होने का इंतज़ार करना है। जब तुम बड़े हो जाओ और अपनी एनर्जी को फुल्ली यूज़ करना स्टार्ट कर दो, उस वजह से मेरा भी एनर्जी जो फुल्ली रिकवर हो जाएगा और फिर हम दोनों मिलकर इस दुनिया पर राज करेंगे। जिन बोलता है अच्छा ठीक है, चलो ठीक है, आप मेरी इतना ख्याल रख रहे हो उसके लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। बोलता है चलो ठीक है, तुमने मेरे इतने ज़्यादा रिस्पेक्ट की इसलिए मैं तुम्हारी इतनी ज़्यादा मदद कर रहा हूँ। तभी जिन जो होता है अपने पैकर से बोलता है कि मुन्नी मैंने आपके लिए आज कुछ स्पेशल लाया। बोलता है अच्छा कुछ स्पेशल, चलो दिखा दो वो क्या है। जिन साथ में अपने हाथ में एक वाइन की बोतल और एक बॉक्स निकालता है। बताता है कि मैंने स्ट्रॉबेरी पाइस और स्ट्रॉबेरी का फर्स्ट जो बैच होता है उससे बना वो वाइन आपके लिए लेके आया हूँ। ये सब देख के उसका मुंह एकदम लाल हो जाता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। बोलता है कि तुमने इतनी ज़्यादा मेहनत की उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया जिन, मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई। जिन बोलता है कि अच्छा ठीक है, आप ये सब तो पी लेना, लेकिन ज़्यादा पी के ड्रंक हैंगओवर में मत चले जाना और किसी उल्टे चीज़ चीज़ का डुप्लीकेट बना के उस कंटेनर में मत डाल देना। बोलता है ठीक है ठीक है, पर मुझे ये तो सबसे पहले दो, मुझे काफ़ी खुशी हुई कि मैंने तुम्हारा इतना ज़्यादा ख्याल रखा, तुम इतने ज़्यादा बड़ा किया और तुम इतने ज़्यादा पावरफुल हो गए और तुम मुझे ये सब खिला रहे हो। क्या तुम्हें तुम मुझे अपने नैन्सी यानी कि गिली से मिला सकते हो, मैं उसको thanks कहना चाहता था। जिन बोलता है ठीक है, मैं इसके बारे में कभी सोचूंगा। साथ ही वो फिर वहाँ से चला जाता है और गिली उसे तैयार कर रही होती है और फिर बोलती है यंग मास्टर, जब आप वहाँ पर वापस चले जाओगे तो मैं आपके लिए वो सब चीज़ें नहीं बना पाऊँगी जो मैं आपके लिए स्टॉर्म कास्टल में बनाती थी, आपको खिलाती थी और आपका इतना ज़्यादा ख्याल रखती थी। जिन बोलता है हाँ मुझे ये सब बातों के बारे में पता है, मैं वहाँ पर जाऊँगा, काफ़ी ज़्यादा मेहनत करूँगा और अपने आप को पावरफुल बनाने की कोशिश करूँगा और वक्त मिलेगा तो आपसे भी मिलने के लिए आऊँगा। इसकी ये बात सुन के गिली भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है, बोलती है ठीक है मैं आपका वेट करूँगी, प्लीज़ आप मुझसे कभी ना कभी मिलने आना। फिर वहाँ पे उसके सर्वेंट्स आ जाते बोलते हैं यंग मास्टर जिन, मैं हम दोनों गार्जियंस हैं, हम दोनों आपको वहाँ पे ले जाने के लिए आए। वहाँ पे दो बंदे आ जाते हैं, जिन बोलते हैं अच्छा ठीक है। वो बताते हैं कि जब तक आप लोग यहाँ पर मतलब कि गार्डियन ऑफ sword तक नहीं पहुँच जाते तब तक हम आपके साथ रहेंगे। जिन बोलता है चलो ठीक है हम लोग यहाँ से निकलते हैं। फिर वो लोग वहाँ से निकलना स्टार्ट कर देते हैं और फिर वहाँ पे जितने भी लोग होते हैं वो सब उनको झुक के सैल्यूट करते हैं और उसको उस गाड़ी के अंदर बिठा देते हैं। उस टाइम का हमें समय बताया जाता है, वो ईयर होता है नाइनटीन सेवेंटी थर्टी अक्टूबर यानी तीस अक्टूबर सत्रह सौ नब्बे का इसमें होता है। बोलता है कि फाइनली मैं स्टॉर्म कास्टल से बाहर निकल गया और अपने घर की तरफ जाने वाला हूँ, यानी र्यून कैंडल के मेन हाउस में जाने वाला हूँ। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा खुशी होने वाला है। हमारा घर यानी र्यून कैंडल का जो असली घर the guardian the garden of sword, मैं वहाँ पे जाने वाला हूँ। और इसके साथ हमारा जो एपिसोड होता है इस एपिसोड को यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो अगर आप लोग का एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को like कर देना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को subscribe कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy, spread love.